आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो Solution पाओ डाउनलोड नाओ इसके इंदर क्या है current का मतलब एक धारा एक क्या current तो अगर मैं मानता हूँ क्या speed of current इसको मैं मान लेता हूँ V और speed of men वो मैं मान लेता हूँ right? और यह कुछ इस तरह से होगा अगर मैं draw करूँ तो इस तरह से कुछ हमारी current होगी और इस तरह से मालोग की यह river है और इसमें क्या हो रहा है कि इसमें जो flow हो रहा है वो इस direction में हो रहा है और यह speed of current क्या दे रखा है V, V kilometer per hour से हो रहा है इस direction में और साथ साथ जो speed of man है वो ही दे रखा है अब क्या है कि upstream का मतलब यह हुआ upstream speed upstream speed का मतलब यह हुआ कि मतलब जो भी man है ना वो धारा के मतलब यह बही current है उसके अपोज़िट डिरेक्शन में जा रहा है तो क्या लिख दूँ मैं अपोज़िट direction तो opposite direction में जा रहा है इसका मतलब जो है man की तो velocity वो कम हो जाएगी man की speed कम हो जाएगी क्यों क्योंकि इसकी speed की वज़े से तो यह हो जाएगा u minus का v और इसी तरह से downstream speed क्या होता है कि वो same direction में जा रहा है किसके current के ठीक है तो यह मेरा क्या हो जाएगा यह हो जाएगा u plus का v यह जोड़ जाएगी अगर मैं इसको बोल दूँ s upstream मतलब s u और यह होगा downstream मतलब s d यह मेरी होगी speed और इसके साथ-साथ मेरे को बोल रहा है कि यह जब upstream जाता है downstream जाता है तो उसमें जो लिया गया जो time होगा वो upstream जाने का 3 by 5 होगा तो मैं एक बाद time निकल लेता हूँ मैं माल लेता हूँ कि to मतलब क्या upstream वाला time तो time होता है मेरा क्या distance upon me speed और distance मैं माल लेता हूँ इसकी d तो यह हो जाएगा क्या d upon me to, tu मतलब upstream वाला मतलब u minus का v और downstream वाला मतलब d upon में u plus का v अब मेरे को क्या बोला है कि जो downstream वाला जो time है मतलब td वो upstream वाले का 3 by 5 है तो मैं values put कर देता हूँ तो क्या हो जाएगा td मतलब d upon में u plus का v equal to 3 by 5 d upon में u minus का v मेरा d से d cancel हो गया equation क्या बनी equation मनी 3 into u plus का v equals to 5 into u minus का v हम इसको further solve करूँगा तो क्या हो जाएगा 3u plus का 3v equals to 5u minus का 5v इसको मैं यहाँ पर ले जाऊँगा और इसको यहाँ ले जाऊँगा transposition कर रहा हूँ तो यह हो जाएगा 8v और यह हो जाएगा 2u और यह क्या बच जाएगा यह 4 times जाएगा तो 4v equals to u और एक तरह से मैं क्या बोल सकता हूँ v upon में u क्या हो जाएगा 1 by 4 यदि मैं v को क्या मानता हूँ k तो मेरा u क्या हो जाएगा 4k इस वाले relation से ठीक है तो हम मेरे को एक और चीज़ दे रखी कि donor की speed around का multiplication 36 है तो मैं क्या कर देता हूँ कि मेरे को दे रखा है v u is equal to 36 तो यह हो जाएगा k into 4k equal to 36 4k square equal to 36 k square equal to 9 और k की value क्या है मेरे 3 minus 3 को omit करेंगे और k की value 3 आ गई तो मेरे को क्या पूछा है कि speed of man and speed of current तो क्या हो जाएगा speed of man वो मैंने क्या माना था speed of man मैंने माना था u तो वो क्या निकल क्या आया 4k तो 4 into 3 मतलब कितना 12 km per hour और speed of current वो मैंने मानी थी v वो निकल क्या आया k k मतलब 3 km per hour ok students तो speed of man कितना है 12 और 3 यह कौन से option के इंदर अभी लेवल है option नमर 1 के इंदर अभी लेवल है ok students और यही मेरे क्या हूंगे final answers हूंगे thank you classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज यह डाउनलोड करे doubtnet आप यह whatsapp कीजिए अपने doubts 84444 पर आप